हाँ तो और मेरे भाई लोग क्या हाल चाल है यार, उम्मीद करते हैं अच्छे होगे। तो एक और न्यू स्टेट की वीडियो के साथ में आ चुके हैं वापस। अब भाई बात करते हैं इस वाली वीडियो की, तो आप सभी लोगों को पता होगा New State Mobile के ट्विटर पेज में आज ये वाली इमेज पोस्ट करी गई है और ये है Desert Map की टीज़र इमेज। तो इस वाली इमेज में भाई देखो वैसे तो ज़्यादा कुछ खास आपको देखने को नहीं मिला होगा, लेकिन यहाँ पर मैं इसका ब्रेकडाउन करने वाला हूँ जिससे आपको क्लैरिफिकेशन मिल जाएगा कि इस वाले मैप के अंदर क्या कुछ आने वाला है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वाले मैप का ओवरऑल साइज क्या होगा। तो भाई जो मैप का साइज होने वाला है वो फोर इंटू फोर होगा और इस वाले मैप के अंदर भाई आपको काफ़ी कुछ नई चीज़ें देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर अगर मैं बोलूँ तो भाई इस वाली टीज़र इमेज के अंदर हर एक चीज़ दिखा दी गई है, लेकिन बस उसको कुछ ओवरले से ढक कर रखा गया ताकि भाई वो रिवील ना हो पाए। लेकिन यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि भाई मैप के अंदर कितनी सिटीज़ देखने को मिलने वाली हैं और आप लोगों को कुछ नए व्हीकल्स भी देखने को मिल सकते हैं, जैसा कि अभी फ़िलहाल के लिए मेरे पास इंफॉर्मेशन है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस वाली इमेज के अंदर, तो यहाँ पर जो ये ब्लैक कलर की आउटलाइन है ये मैप का एक्चुअल साइज है, जहाँ पर आप लोग एबल होगे मैच को प्ले करने में। लाइक like, अभी आप लोगों को पता होगा अकिंता मैप के अंदर भी जो मैप है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिखता है, लेकिन जो प्लेएबल एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा है। तो ऐसा ही सीन इस वाले मैप के साथ में रहने वाला है। लेकिन जो इस वाले मैप का कॉन्सेप्ट रहेगा वो एकदम अलग होगा, क्योंकि इस वाले मैप के अंदर भाई हर एक मैच में आपको ये वाला स्पेसशिप क्रैश होते दिखेगा, जो कि आप लोग एक्सपीरियंस कर पाओगे। और जहाँ तक भाई मेरे को इन्फॉर्मेशन है तो भाई मेरे को तो यही बताया गया कि ये वाला मैप आज से पहले पबजी यूनिवर्स के अंदर कभी भी किसी ने नहीं देखा होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग इसको रिलेट कर रहे थे मिरामार 2051 से। तो भाई देखो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। ये एक ऐसा मैप है जो आज से पहले आपने कभी भी नहीं देखा होगा। और इस वाले मैप की जो एक्सपेक्टेड डेट है वो देखो वैसे तो मार्च है, बट मेरे हिसाब से ये एक मंथ डिले हो सकता है। और आप लोग ये भी मान सकते हो कि मार्च में भी आ सकता है, क्योंकि अपना जो सीज़न एट है वो मार्च से स्टार्ट होगा, तो वो ऑलमोस्ट मतलब चला जाएगा भाई अप्रैल के पास में। तो आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अभी फेब अपडेट में आपको एक ट्रेलर देखने को मिल सकता है इस वाले पर्टिकुलर मैप का। तो अभी यार बात करते हैं इस वाले मैप के अंदर आपको टोटल कितनी सिटीज़ वगैरह देखने को मिलने वाली हैं। तो भाई आप लोग इस वाली इमेज के अंदर देख सकते हो, यहाँ पर मैंने सर्कल करके रखा हुआ है। अब यार यहाँ पर जितने भी डार्क सर्कल हैं ये तो कंफर्म है कि ये सिटी होने वाली है। अब ये किस तरह की होंगी भाई वो देखो अभी मतलब रिवील नहीं करी गई है और मैं भी यहाँ पर आपको रिवील नहीं कर सकता हूँ, लेकिन जो सिटी है भाई काफ़ी अच्छी रहेगी। और यहाँ पर आपको एक सर्कल और देखने को मिल रहे होंगे जो मतलब थोड़ा लाइट ग्रीन है। तो ये वाली मतलब लोकेशन मेरे को कंफर्म नहीं कि ये सेम जगह पर होंगी या इधर उधर भी हो सकती हैं, तो वो आप लोग समझ सकते हो कि भाई ये एक टीज़र इमेज है और हर एक सिटी की लोकेशन एकदम एक्यूरेट बताना भाई पॉसिबल नहीं है। लेकिन आपको टोटल मैं बता सकता हूँ कि 9 से 13 तक सिटीज़ देखने को मिलेंगी, यानी आपको 9 सिटीज़ भी देखने को मिल सकती हैं पूरे मैप के अंदर, या फिर 13 या 15 तक भी देखने को मिल सकती हैं, जो छोटी छोटी सिटीज़ होंगी वो सब मिलाकर। और कुछ कंपाउंड भी होंगे वो तो हर एक मैप के अंदर होते ही, वो आप लोग रिलेट कर सकते हो किसी भी मैप से।
लेकिन जो मेन भाई बात होगी वो स्पेसशिप क्रैश होने की होगी, क्योंकि भाई इस तरह का कॉन्सेप्ट एक मोबाइल गेम के अंदर आना काफ़ी बड़ी बात होती है। और आप लोगों को क्या लगता है कि भाई ये वाला मैप कैसा होगा, आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं इस वाले मैप से, आप लोग मेरे को कमेंट में ज़रूर से बता सकते हो। प्लस जो आपको एक टीज़र इमेज बहुत टाइम पहले शो करी गई थी इस वाले मैप की रिवील के टाइम पे, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये जो वॉल देखने को मिल रही है वो आपको इस टेक्स्ट के नीचे देखने को मिलती है। जो आपको ये वाइट कलर की हेजिंग देखने को मिल रही है टेक्स्ट के नीचे, वो वही वाली वॉल है। यानी इसका मतलब यही होता है कि भाई ये जो ब्लैक लाइन है इसके बाहर आप लोग भाई गेम को नहीं खेल पाओगे। बट जब ये वाला मैप आ जाएगा तो भाई यकीनन काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होगा। प्लस आप लोग इसका पाथ वगैरह भी देख सकते हो, ये जो वाइट लाइन है ये इसकी रोड्स वगैरह हैं और इसमें शायद ट्रैम वगैरह का कोई सीन नहीं रहने वाला है। और बाकी तो भाई हम लोगों को फ्यूचर में ही पता होगा कि एक्चुअल में ये वाला मैप कैसा है। बाकी अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट SHARE सब्सक्राइब कर देना। और अगर अभी भी मन में आपके कोई डाउट हो तो वो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हो।